हेलो बच्चा पार्टी, कैसे हो आप सभी? आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे और आप सभी की पढ़ाई काफ़ी अच्छे से चल रही होगी। चलिए एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel scoreplus foundation पे और मैं हूं आपका अपना मैथ्स एजुकेटर संतोष। चलिए हम लोग बच्चे Quadratic equation का इंट्रोडक्शन हम लोगों ने कर लिया था और पार्ट वन क्यों है मैं आपको पिछले सेशन में एक्सप्लेनेशन दे चुका हूं क्योंकि पीपीटी बहुत लंबी हो जाती है मेरे भाई, इसीलिए। चलिए आगे बढ़ने से पहले जो हमारा कि हम लोग इस सेशन में क्या-क्या क्वेश्चंस करने वाले हैं, थोड़ा सा ही हम लोग बेसिक सा करेंगे कि वो अपना अरेंजमेंट जो क्वेश्चन दिया हुआ है वो Quadratic equation है या नहीं है, इस पे क्वेश्चन करेंगे, इस पे क्लियर है। फिर इसके सॉल्यूशन पे करेंगे और हमें जो यहाँ पे अभी सॉल्यूशन पढ़ना है बच्चे, कौन सा पार्ट पढ़ना है, फैक्टराइजेशन वाला पढ़ना है। अभी फॉर्मूला भी यूज हमें नहीं करना है, फैक्टराइजेशन वाला पढ़ना है। और फैक्टराइजेशन में कौन सा, splitting the middle term, splitting the middle term, middle term, और साथ में जो कॉमन वाला जो पोर्शन होता है, कॉमन वाला जो क्वेश्चंस होता है, और साथ में कुछ क्वेश्चंस बेस्ड होंगे अपने a plus B के होल स्क्वायर पर और a minus B के होल स्क्वायर। क्लियर बच्चे? इस पूरे के पूरे सेशन में बच्चे हम लोग ये देखने वाले हैं। तो हम लोग बड़े क्वेश्चन की तरफ चलते हैं आगे। चलिए क्वेश्चन पढ़िए जरा, क्या कह रहा है मेरे भाई। क्वेश्चन कह रहा है which of the following quadratic equation in x. हमें पहले पहला चीज समझना मेरे भाई, पहला चीज क्या बोल रहा है कि पॉलिनोमियल पता करना है। तो पॉलिनोमियल के बारे में पहले थोड़ा सा चीज, ये ऑलरेडी बहुत डिस्कस कर चुके हैं हम लोग। जो पावर होगा, जो पावर होगा मेरे भाई, जो पावर या पावर को ही आप इंडेक्स कह लो, वो क्या होगा, परफेक्ट नंबर होगा, परफेक्ट नंबर होगा, बस ये कंडीशन है। जो पावर होगा वो क्या होगा, परफेक्ट नंबर होना चाहिए। अब आ जाए क्वेश्चन पे, और बात हो रही है क्वाड्रेटिक की। क्या क्वाड्रेटिक की बात हो रही है मेरे भाई? तो क्वाड्रेटिक कब होता है, जब हमारा पावर क्या होता है, टू होता है। पावर क्या टू होता है या डिग्री टू होता है। चलिए अब आ जाए अपने क्वेश्चन की ओर, ध्यान से देखिए जरा। जो वेरिएबल है, वेरिएबल का क्या काम करना है, जो हमारा वर्किंग प्रोसेस क्या होगा, वेरिएबल देखेंगे, वेरिएबल में क्या देखेंगे, उसका हाईएस्ट पावर देखेंगे, हाईएस्ट पावर देखेंगे मेरे भाई। हाईएस्ट पावर टू होगा तो अरेंजमेंट क्या होगा, क्वाड्रेटिक होगा, क्वाड्रेटिक होगा। और हाईएस्ट पावर बच्चे क्या होना चाहिए, एक चीज और, परफेक्ट नंबर के फॉर्म में होना चाहिए, परफेक्ट नंबर के फॉर्म में होना चाहिए। ये सारी की सारी कंडीशन है। चलिए तो हम देखें अपने क्वेश्चंस को। X square minus x plus three is equals to zero है अपने पास। क्लियर? तो हमारा ध्यान कहाँ गया, जो वेरिएबल है, वेरिएबल इसका पावर कितना है टू, तो ऑब्वियस सी बात है हमें इससे कोई मतलब नहीं, इससे कोई मतलब नहीं। हाँ, लेकिन ध्यान देना फिर अगर x का पावर फ्रैक्शन में दे दे तो ये भाई पॉलिनोमियल है ही नहीं, ये क्या पॉलिनोमियल है ही नहीं। क्लियर? तो साथ में ये भी देखना है कि जो पावर जहां कहीं पे भी होगा, पावर जहां कहीं पे भी होगा मेरे भाई, वो क्या होना चाहिए, परफेक्ट नंबर के फॉर्म में होना चाहिए। तो सारी कंडीशन फुलफिल कर रही है, तो इसीलिए अपना ये जो अरेंजमेंट है मेरे भाई, ये क्या हो जाएगा, quadratic equation, quadratic equation. Clear? आगे चले, चलिए बहुत अच्छे। चलो क्वेश्चन पढ़िए जरा, क्वेश्चन क्या कह रहा है, क्वेश्चन क्या कह रहा है, which of the following are quadratic equation in x. पहला काम वेरिएबल पे फोकस कीजिए, वेरिएबल पे क्या करना है मेरे भाई, फोकस कीजिए। वेरिएबल का जो भी पावर है वो देखिए जरा, पावर क्या है हर एक जगह, हर एक जगह जो पावर है, इंडेक्स है, वो बच्चा अपने आप में क्या है, परफेक्ट नंबर है। परफेक्ट नंबर कहने का मतलब पूर्ण संख्या, मतलब एक दो तीन चार पाँच इस तरह के फॉर्मेट में हो, फ्रैक्शन में नहीं होने चाहिए, समझे बच्चे? पावर क्या फ्रैक्शन में नहीं होना चाहिए। तो फिर हाईएस्ट पावर पे ध्यान गया, हाईएस्ट पावर क्या है मेरे भाई, हाईएस्ट पावर क्या टू है, तो हाईएस्ट पावर टू, ये दोनों के दोनों कंडीशन फुलफिल हो रहे हैं, दोनों के दोनों कंडीशन क्या हो रहे हैं, फुलफिल हो रहे हैं। इसका मतलब ये कि अपना जो अरेंजमेंट है, जो भी इक्वेशन दिया हुआ है मेरे भाई, वो क्या होगा, Quadratic equation होगा। क्या होगा, Quadratic equation होगा। अब मैं उम्मीद कर सकता हूं आपसे कि अब चीजें आप समझ गए होंगे, तो अब आप क्वेश्चंस को देखते हैं बता देंगे कि ये क्वाड्रेटिक है या नहीं है। चले, जो एक्स स्क्वायर का बच्चे कोफिशिएंट है, समझना ये कोफिशिएंट कोएफिशिएंट चाहे एक्स स्क्वायर का हो, चाहे एक्स का हो, चाहे कांस्टेंट का हो, वो बच्चे कुछ भी हो सकता है। कुछ भी कहने का मतलब ये क्या कि वो रियल नंबर ही होना चाहिए, इमेजिनरी नहीं। जब रियल नंबर की बात करेंगे तो हमने दो तरीके से चीज़ों को बांटा था, याद करो। पहला क्या कि भाई या तो वो रैशनल हो सकता है या फिर इरेशनल हो सकता है। हम लोगों ने सॉरी इन दो चीज़ों पे रियल नंबर को पढ़ा है, देखा है। तो कोएफिशिएंट हमारा कुछ भी हो सकता है, चाहे ये कोएफिशिएंट ये वाला, और इसको तो हम लोग कांस्टेंट कहते हैं। इसको क्या कहते हैं मेरे बच्चे? इसको हम लोग कांस्टेंट कहते हैं। इसको क्या? कांस्टेंट कहते हैं। क्लियर? अब जहां तक तो हमें चीजें पता है, बहुत अच्छे से पता है। फिर अब आप ध्यान गया अपना कहाँ पे? हाईएस्ट पावर पे। हाईएस्ट पावर पर, हाईएस्ट पावर क्या है? टू। हाईएस्ट पावर क्या है मेरे बच्चे? टू। और जो वेरिएबल है, जो वेरिएबल है अपने पास हाईएस्ट पावर के अलावा जो एक्स है यहाँ पे, इसका देखो क्या पावर वन, मतलब जो भी पावर है अपने पास पूरा परफेक्ट नंबर है। इसीलिए जो अरेंजमेंट है अपना ये क्या होगा मेरे भाई? Quadratic equation होगा। चले आगे, चलिए यहां तक किसी को कोई दिक्कत, समस्या, डाउट? साफ साफ पता चल रहा है कि वो क्वाड्रेटिक है। क्या है ये? क्वाड्रेटिक है, Quadratic equation है। क्लियर? चले आगे अब, चलिए अब इस क्वेश्चन में ध्यान देना फिर से एक बार, नोट, नोट करके क्यों? क्योंकि चीजें बहुत इंपॉर्टेंट हैं अपने लिए। जो वेरिएबल है, फिर से एक बार, जो वेरिएबल है मेरे बच्चे, क्या है? जो वेरिएबल है, वेरिएबल का पावर, वेरिएबल का पावर क्या होना चाहिए? वेरिएबल का पावर क्या होना चाहिए? परफेक्ट नंबर होना चाहिए, परफेक्ट नंबर होना चाहिए। ये सारी की सारी जो कंडीशन है भाई साहब, ये किसके लिए है? पोलिनोमियल होने के लिए, पोलिनोमियल होने के लिए। चाहे अपना पोलिनोमियल कोई भी हो, क्वाड्रेटिक हो, क्यूबिक हो, बाई क्वाड्रेटिक, बाइनोमियल, कुछ भी हो, एक कंडीशन है।
चले आगे, अब जरा ध्यान दो इस चीज पे। यहाँ पे रूट एक्स दिया हुआ है, रूट एक्स को क्या लिख सकते हैं, x to the power one by two. मतलब ये तो पॉलिनोमियल का कंडीशन सेटिस्फाई कर ही नहीं रहा है। मतलब ये कि ये जो हमारे पास जो अरेंजमेंट दिया हुआ है ये पॉलिनोमियल का तो कंडीशन सेटिस्फाई कर ही नहीं रहा है। जब ये पॉलिनोमियल है ही नहीं तो ये क्वाड्रेटिक क्यूबिक होने का तो कोई सवाल ही नहीं। क्लियर? तो साफ साफ हम ये कह सकते हैं कि भाई ये तो not a polynomial, not a polynomial, not a polynomial. और जब पॉलिनोमियल है ही नहीं तो बच्चे क्वाड्रेटिक का तो कोई सवाल ही नहीं। Clear? Not quadratic equation. Clear बच्चे? क्लियर है? आगे चले, चलिए आगे चलते हैं हम लोग। <coughs> ध्यान देना, x minus six by x is equal to three, is equal to three. अब ध्यान देना, बहुत बच्चे इस तरह के क्वेश्चन में कंफ्यूज हो जाते हैं, बहुत बच्चे इस तरह के क्वेश्चन में कंफ्यूज होते हैं। तो बच्चे कंफ्यूज नहीं, समझना। बहुत बच्चे क्या करेंगे, इस चीज को सॉल्व कैसे करेंगे समझना आप। कुछ कह देंगे भाई साहब ये x minus six into x to the power minus one is equal to three, is equal to three. Clear? अब वो पॉलिनोमियल के डेफिनेशन पे जाएंगे, बोलेंगे कि भाई साहब पॉलिनोमियल के डेफिनेशन में तो हमने परफेक्ट नंबर पढ़ा था, फ्रैक्शन में नहीं होना चाहिए, साथ में पावर नॉन निगेटिव होना चाहिए, मतलब निगेटिव नहीं होना चाहिए, पॉजिटिव होना चाहिए पावर। लेकिन यहाँ पे तो भाई साहब निगेटिव आ गया, इसका मतलब ये तो पॉलिनोमियल है ही नहीं। इसका मतलब ये कि भाई साहब ये जो अरेंजमेंट है अपने पास ये तो पॉलिनोमियल है ही नहीं। बच्चे गलत, जरा गौर से देखो, क्या आपने इस सिस्टम को, इस इक्वेशन को क्या प्रॉपर सॉल्व करा है? नहीं करा है। सॉल्व करते हैं। दूसरा ये x minus six by x is equal to three, LCM ले लो, एक्स स्क्वायर माइनस सिक्स, नीचे में क्या बच्चे x is equal to three. चले आगे, x square minus six is equal to three x, x square minus three x minus six is equal to zero. अब ध्यान दो, अपने पास दो चीज है। ये बच्चे गलत अप्रोच है, ये गलत अप्रोच है, इस अप्रोच के चक्कर में मत पड़ना। बहुत बच्चे वही गलतियां कर देते। चीजों को, क्वेश्चंस को, जो सिस्टम आपके पास दिया हुआ है उसको पहले आप प्रॉपर सॉल्व करो, ढंग से सॉल्व करो। तो हमने सॉल्व कर दिया, दिख रहा है x square minus three x minus six variable है, वेरिएबल का पावर परफेक्ट नंबर है, नॉन निगेटिव है, हाईएस्ट पावर क्या है, टू है। तो भाई ये अरेंजमेंट अपने लिए क्या हो गया, क्वाड्रेटिक हो गया।
मतलब ये कि ये सिस्टम, ये जो क्वेश्चन जो दिया हुआ है कि हाँ कि भाई साहब ये quadratic equation तो है, ये क्वाड्रेटिक तो है। क्लियर? चले आगे, चलिए चले आगे। अब वही गलती मत करना, अब सॉल्व करो। X plus two by x is equals to x square, क्या आएगा? एक्स स्क्वायर प्लस टू नीचे में x is equals to x square, cross multiplication कर दे मेरे भाई, क्या हो जाएगा? X square plus two is equals to x cube, x cube minus x square minus two is equals to zero. पहला काम, पहला काम ये कि जो वेरिएबल है, पहला काम ये कि जो वेरिएबल है, वेरिएबल का पावर है परफेक्ट नंबर में है, बिल्कुल है, नॉन निगेटिव है, बिल्कुल है। क्वाड्रेटिक के बारे में पूछ रहा है तो बच्चे हाईएस्ट पावर देखो, नोट करो, हाईएस्ट पावर क्या है यहाँ पे? यहाँ पे मेरे भाई हाईएस्ट पावर थ्री है, तो ये क्यूबिक कहलाएगा। क्या कहलाएगा? क्यूबिक। क्लियर? क्वाड्रेटिक तो नहीं है, ये अरेंजमेंट क्यूबिक है अपना। चले सॉल्व करें इस चीज को। X square minus one by x square is equals to five, क्या आएगा अपने पास? क्या आएगा बताओ? एक्स का पावर फोर माइनस वन नीचे में x square is equals to five. Cross multiplication कर दे मेरे भाई, एक्स का power four minus one is equals to five x square, सबको एक साथ लेकर आ जाए, एक्स का power four minus five x square. चलो यहां तक तो मैं उम्मीद करता हूं कि किसी बच्चे को कोई डाउट और प्रॉब्लम नहीं हो रही होगी समझना में। अब समझना फिर से वही चीज, कोई नई बात नहीं बोलूंगा। जो वेरिएबल है वेरिएबल का पावर को देखो, फिर हाईएस्ट पावर को देखो, तो भाई हाईएस्ट पावर कितना? फोर। और हमने पढ़ा है कि जो पॉलिनोमियल का जो नेम डिसाइड होता है वो दो कंडीशन पे होता है, एक टर्म्स के बेसिस पर, दूसरा पावर ऑफ वेरिएबल के ऊपर। क्लियर? चलो तो कितना वेरिएबल ऑफ पावर है? फोर। मतलब ये अरेंजमेंट के अपने पास ये अरेंजमेंट हो गया भाई साहब बाय क्वाड्रेटिक हो गया। ये अरेंजमेंट क्या हो गया? बाय क्वाड्रेटिक हो गया। क्लियर बच्चे? चले आगे, चलो आगे बढ़ने से पहले यहाँ पे ए प्लस बी का होल क्यूब दिया हुआ है, समझना। आगे बढ़ने से पहले मेरे भाई छोटी सी चीज, छोटा सा फॉर्मूला है, क्या है अपने पास, ए प्लस बी का, ए प्लस बी का होल क्यूब। ये क्या होता है, A cube plus three A B, A plus B plus B cube. इस चीज को अरेंज करें, A cube plus three A square B plus three A B square plus B cube. Basic सा फॉर्मूला है, हम लोगों ने कई बार देखा है, इसको पढ़ा है फैक्टराइजेशन करने के दौरान। क्लियर बच्चे? अब इसको तोड़ दो जरा, उसी फॉर्मूले पे तोड़ दें, X cube plus three A B X plus two plus two का cube x cube minus eight. Clear? आराम से बच्चे सॉल्व करिए, कोई हड़बड़ी नहीं है बच्चे, आराम से सॉल्व करिए, कोई हड़बड़ी नहीं है। क्या आएगा अपने पास, X cube plus six x square plus twelve x plus eight is equal to x cube minus eight. बच्चे जो चीज कैंसिल आउट हो रही है उसको कैंसिल आउट कर दो, ये कैंसिल, ये गया, क्या बच गया अपने पास, six x square plus twelve x plus eight. इधर माइनस में इधर इधर लेकर आ जाए तो plus six x square plus twelve x plus sixteen is equal to zero. अब ध्यान देना, आप चाहो तो इसको छोटा भी कर सकते हो, ऐसा नहीं कि आप इसको छोटा नहीं कर सकते, आप चाहो तो इसको छोटा भी कर सकते हो। <coughs> जो चीज़ कॉमन है हो रही है उसे लेकर बाहर आ जाओ, कैंसिल आउट कर दो। आ, two three x square plus six x plus eight is equal to zero. और इसके बारे में तो भाई आप आराम से देखकर कह दोगे कि ये क्वाड्रेटिक है या नहीं है। ये तो साफ साफ दिख रहा है मेरे भाई कि ये क्या है, ये अरेंजमेंट के अपने पास ये तो क्वाड्रेटिक है। क्लियर? तो हम ये कह सकते हैं कि अपने पास जो अरेंजमेंट दिया हुआ है क्वेश्चन, ये क्या है अपने पास मेरे भाई, ये अरेंजमेंट है अपने पास, क्वाड्रेटिक का अरेंजमेंट है। क्लियर? क्लियर बच्चे? चलिए आगे। Which of the following are quadratic equation in x? चलो सिंपल सा है बच्चे, बस मल्टीप्लिकेशन करना है, लेकिन मल्टीप्लिकेशन करने के दौरान जब आप मल्टीप्लिकेशन कर रहे होंगे तो बस थोड़ा सा अपने दिमाग को कूल रखिएगा, शांत रखिएगा और प्लस माइनस का थोड़ा ध्यान रखिएगा बस, क्योंकि बहुत बच्चे हड़बड़ी में प्लस माइनस में ही गलती करते हैं। ऐसा नहीं कि उनको नहीं आता, आता है, बस वो प्लस माइनस में गलती कर देते हैं, जिस वजह से उन्हें आते हुए क्वेश्चंस भी वो गलत कर पाते हैं। चलो आराम से, क्या होगा, सिक्स एक्स स्क्वायर, फिर यहाँ पे प्लस फोर एक्स, यहाँ पे प्लस नाइन एक्स, फिर यहाँ पे plus six is equals to six को भी रहने दो इधर, x square minus two x minus x plus two. Clear बच्चे? आ जाओ। सिक्स एक्स स्क्वायर प्लस ये कितना देगा, thirteen x plus six, six x square, ये कितना मेरे भाई, minus of three x plus two. Clear है? चलिए six x square plus thirteen x plus six is equals to six को अंदर लेकर चले, मल्टीप्लाई करें, six x square minus eighteen x plus twelve. Clear? जो चीज मैंने फिर से कह रहा हूं, जो चीज बच्चे कैंसिल आउट हो उसे आप कैंसिल कर दीजिए। कैंसिल कर दिया हम लोगों ने। सभी को एक तरफ लेकर आ जाइए, थर्टीन एक्स प्लस सिक्स उसको इधर लेकर आ जाएं तो plus eighteen x minus twelve is equals to क्या, जीरो। थर्टीन और एटीन क्या होगा मेरे भाई, थर्टीन और एटीन क्या बताओ जरा, thirty one x plus six minus twelve, six minus twelve तो कितना, minus six, thirty one x minus six is equal to zero. चलिए अब यहाँ पे अपना काम शुरू होता है। कौन सा काम? पॉलिनोमियल को पहचानने का काम। कैसे पहचानते हैं? वेरिएबल का पावर देखते हैं हम लोग, एक बार नहीं दो बार तीन बार देखते हैं। पहला कि वेरिएबल का पावर क्या होना चाहिए, वेरिएबल का पावर हमेशा नॉन नेगेटिव होना चाहिए, मतलब पॉजिटिव होना चाहिए। दूसरा, पावर हमेशा परफेक्ट नंबर होना चाहिए, पावर फ्रैक्शन में नहीं होना चाहिए। चलो, और जो हाईएस्ट पावर होगा वही पॉलिनोमियल का नाम डिसाइड करेगा। कितना है? वन। तो ये अरेंजमेंट क्या मेरे भाई, ये अरेंजमेंट क्या बन गया, लीनियर बन गया। ये अरेंजमेंट क्या बन गया, लीनियर बन गया। चलिए आगे चलिए, चलिए बहुत अच्छे। आगे बढ़ने से पहले थोड़ा सा बेसिक फार्मूला है, पता है आप सभी को, ऐसा नहीं कि पता नहीं है, बस थोड़ा रिवाइज करते हुए चल रहे हैं हम लोग, चीज़ों को समझ रहे हैं काफ़ी बारीकियों से, बेसिक चीज़ों से। क्लियर? तो अपने पास बच्चे ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, ये होता है भाई साहब A square plus two A B plus B square. कभी कभी A square plus B square plus two A B लिखा जाता है, दोनों सेम चीज़ें हैं, आप कैसे भी लिख दो कोई फर्क नहीं पड़ता। क्लियर? आइए अब चीज़ों को समझते हैं जरा।
इस चीज को फॉर्मूले के बेस पे तोड़ें तो क्या होगा, x square plus two x into one by x plus one by x का square, clear, is equal to two को अंदर लेकर चले, two x plus one, one नहीं होगा, ऊपर में टू हो जाएगा, two by x plus three. जो चीजें मेरे भाई कैंसिल हो रही है उसे कैंसिल कर दीजिए। क्या बच गया, x square plus one by x square plus two. इधर क्या आ जाएगा अपने पास, two x plus two by x plus three. अब समझना, एलसीएम ले लें इधर और उधर दोनों तरफ, या फिर जो एक्स वाला उसको एक तरफ ले लो, x square plus one by x square minus two x minus two by x is equal to three minus two. अब ले लो एलसीएम आराम से, एक्स स्क्वायर, क्लियर। तो क्या हो जाएगा ये, x square plus one minus two x square x, रुक जाओ रुक जाओ, हड़बड़ी हो गई, एक्स का power four plus one minus two x cube minus two x is equal to one, one, x का power four plus one minus two x cube minus two x, x square जाकर उधर मल्टीप्लाई होगा तो एक्स स्क्वायर। ये अरेंजमेंट क्या बना अपने पास, एक्स का पावर फोर, थोड़ा अरेंज कर लेते हैं, अपने पास ये अरेंजमेंट बना। क्लियर है बच्चे, अपने पास ये अरेंजमेंट बना। अब आप खुद देखकर कह दो हाईएस्ट पावर फोर है, वेरिएबल का जो पावर है वो नॉन नेगेटिव है, पॉजिटिव नंबर है, तो ये अरेंजमेंट क्या बन गया, ये अरेंजमेंट बन गया भाई साहब बाई क्वाड्रेटिक। क्या बन गया, बाई क्वाड्रेटिक बन गया। चले आगे, चले चलिए चलिए समझिएगा, Three x square plus two x minus one is equal to zero. बच्चे फोकस होकर देना, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। Which of the following are roots. इस क्वेश्चन को करने का बच्चे अपने पास दो तरीका है। पहला कि इसको हम फैक्टराइज कर दें, क्या कर दें, फैक्टराइज कर दें। फैक्टराइज से पता चल जाएगा क्लियर कि क्या क्या रूट्स है। दूसरा ये सब्स्टिट्यूशन, दूसरा क्या है अपने पास, सब्स्टिट्यूशन है। मतलब क्या, सपोज दैट कि इसको मैंने पी एक्स माना तो हम पी माइनस वन निकालेंगे, फिर पी वन बाई थ्री निकालेंगे, फिर p minus one by two निकालेंगे। Clear, p minus one by two, जिसके लिए अपनी पॉलिनोमियल की वैल्यू जीरो आ जाए वो रूट हो जाएगा। फिर से एक बार, जिस वैल्यू के लिए अपनी पॉलिनोमियल की वैल्यू जीरो आ जाए वो उसका रूट्स कहलाएगा। क्लियर। दूसरा तरीका ये, पहला वो। चलिए करते हैं जरा, करें इसको। हम लोग पहले फैक्टराइज कर ले रहे हैं आराम से। Three x square plus two x minus one is equal to zero. तो हमें पता है स्प्लिटिंग द मिडिल टर्म, हमने बहुत अच्छे से पढ़ा, डिटेल में जाके पढ़ा है कि चीज़ों को कैसे फैक्टराइज करना होता है। क्लियर। तो चले minus three, three x square plus three x minus x minus one, यहां से थ्री एक्स कॉमन ले, थ्री एक्स क्या हो जाएगा, x plus one minus one common लिया, एक्स प्लस वन, तो क्या आ गया, x plus one three x minus one is equals to zero. Clear. तो यहां से x की वैल्यू माइनस वन और एक x की वैल्यू वन बाई थ्री, एक x की वैल्यू क्या आ गई, वन बाई थ्री। तो वो साफ साफ दिख रहा है, माइनस वन कौन सा, ये वाला है, और वन बाई थ्री ये वाला है, तो ये रूट्स हो गया, हम डायरेक्ट कह सकते हैं। ये था पहला तरीका, first approach. Second approach, value put कर दो, जिसके लिए जीरो आ जाए वो हमारा आंसर। चलो पी वन माइनस के साथ निकाले, थ्री माइनस वन का square plus two minus one minus one, three minus two minus one, three minus three zero. तो ये क्या हो गया, रूट हो गया। ये क्या हो गया, रूट हो गया। पी वन बाई थ्री निकाले, थ्री वन बाई थ्री का स्क्वायर है plus two one by three minus one, इसको बाद में निकाल लेंगे। चले three by nine plus two by three minus one, nine LCM लिया, three plus six minus nine, nine minus nine zero. ये क्लियर बच्चे? अब अपने पास एक कौन सा बच गया, p minus one by two, three one by two minus के साथ इसका square plus two minus one by two minus one, sorry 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 zero नहीं, वो तो हमें निकालना ही है। Three by four minus two by two minus one, three by four minus one minus one, three by four minus two, LCM ले लें, three minus eight minus five by four. तो ये साफ साफ दिख रहा है, क्या दिख रहा है कि भाई ये अपना रूट नहीं है, ये अपना क्या है, रूट नहीं है। क्लियर, पता चल गया। तो हमारे पास इस तरह के क्वेश्चन को करने के लिए कितने तरीके, दो अप्रोच। पहला क्या कि हम चीज़ों को, क्वेश्चंस को फैक्टराइज कर देंगे। दूसरा क्या कि जो वैल्यू हमारे पास दिया हुआ है क्वेश्चन में, हम उस वैल्यू को गिवन इक्वेशन में पुट करेंगे। अगर उसकी वैल्यू जीरो आ गई तो वो गिवन वैल्यू रूट कहलाएगा, नहीं तो नहीं। चले, find the value of k for which x is equals to 1, x is equals to 1। चलो समझना, x is equals to 1 is root of, is root of x square plus kx plus 3 is equals to 0. So P of 1, 1 square plus k1 plus 3 is equals to 0. ये क्लियर है? ये क्लियर है बच्चे? चलो क्या आएगा यहां से, 1 plus k plus 3, k plus 4 is equals to 0, k is equals to minus 4, k is equals to क्या बच्चे, माइनस फोर। अब बोल रहा है कि भाई साहब हमने एक रूट तो निकाल लिया है, दूसरा रूट भी निकाल लें। चलिए अब x square plus k x plus three is equals to zero है, के की वैल्यू अपने पास पता है, x square minus four x फैक्टराइज कर दे मेरे भाई, फैक्टराइज कर दे तो क्या होगा, x square minus three x minus x plus three is equals to zero. X common लिया तो एक्स माइनस थ्री, यहाँ से माइनस वन कॉमन लिया, x minus three is equals to zero. क्या आएगा अपने पास, एक्स माइनस थ्री और ये x minus one, x is equals to three और x is equals to one. ये तो अपने पास क्वेश्चन में था, क्लियर। और दूसरा निकालने के लिए बोला तो हम लोगों ने निकाल दिया, x is equals to क्या मेरे भाई, थ्री। क्लियर है? चले आगे मेरे भाई, चलिए। Uh, find the value of a and b for which x is equals to 3 by 4. Oh, चलो पहला बच्चे अपने पास गिवन that px दिया हुआ है, ax square plus bx minus 6 is equals to 0, x is equals to 3 by 4, x is equals to 3 by 4 is root of, is root of px. So, so p three by four is equals to 0, p three by four is equals to 0. क्यों होता है हम लोग डिटेल में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। तो निकाल दें p थ्री बाई फोर क्या होगा, a थ्री बाई फोर का square plus b three by four minus of c is equals to 0। Nine a by sixteen plus three b by four minus six is equals to zero. Sixteen LCM ले लिया, सिक्सटीन एलसीएम ले लिया, nine a plus twelve b minus ninety six. तो क्लियर है, दिख रहा है बच्चों साफ साफ? तो यहां से जो अपने पास अरेंजमेंट क्या बना, nine a twelve b minus ninety six, ये पहला इक्वेशन, ये मेरा पहला इक्वेशन। फिर जिस तरह से ये निकाला, सिमिलरली सिमिलरली हम क्या निकाल देंगे, p माइनस टू क्या हो जाएगा, a माइनस टू का square plus b minus two minus six is equal to zero. क्या आएगा, four a square minus two b minus six is equal to zero. Four, sorry sorry sorry, A square कहाँ से आ जाएगा यार, four a minus two b minus six is equal to zero. अब बच्चे फोकस करना, अब अपने पास nine a plus twelve b minus ninety six, इसको छोटा कर देंगे, बात की बात है वो चीज़। फिर four a minus two b minus six. अब आप खुद बताओ, अब आप खुद बताओ, ये लीनियर इक्वेशन दो आ गए अपने पास। हम लोगों ने लीनियर इक्वेशन में बच्चे इतने क्वेश्चंस किए हैं, अगर आप अभी भी ये क्वेश्चन नहीं कर पाए तो बच्चे सही में सबको पिटाई लगेगी, सबको पिटाई लगेगी जरूर। क्लियर है? तो मैं आपसे इतना उम्मीद कर सकता हूं कि आप इस क्वेश्चन को करके जो भी आपका सॉल्यूशन आए, सॉल्यूशन बच्चे कहाँ कमेंट करोगे आप, कमेंट बॉक्स में, कमेंट बॉक्स में, ताकि पता तो चले कि आप चीजें पढ़ रहे हैं कि नहीं पढ़ रहे हैं। क्लियर बच्चे? चले चलिए, थैंक यू। आगे थोड़ा सा बढ़ते हैं बच्चे। सिमिलर क्वेश्चन है ये, बताओ, सिमिलर क्वेश्चन है, आप बस थोड़ा सा कैलकुलेशन लेंदी जाएगा आपका, ऐसा नहीं करो कि नहीं जाएगा, जाएगा, इसको आप खुद कीजिए। चलिए समझिए जरा इस क्वेश्चन को जरा। Six x square plus two x minus nine x minus three, six x square minus ये कितना देगा, सेवन एक्स माइनस थ्री। चलो सिक्स और माइनस थ्री कितना होगा, माइनस एटीन।
माइनस एटीन, एटीन को फैक्टराइज करा, नाइन और टू, माइनस वाला ज़्यादा है इसका मतलब माइनस वाला मैग्नीट्यूड में ज़्यादा होगा, माइनस ज़्यादा है इसका मतलब माइनस वाला मैग्नीट्यूड में ज़्यादा होगा। क्लियर? चले आगे मेरे बच्चे, चलिए six x square minus nine x plus two x minus three is equal to zero. यहां से देखो थ्री एक्स कॉमन लिया, क्या हो जाएगा two x minus three plus one common लिया, two x minus three is equal to zero, three x plus one two x minus three is equal to zero, x की वैल्यू माइनस वन बाई थ्री, ये पहला रूट, फिर x की वैल्यू क्या थ्री बाई टू, ये सेकेंड रूट। क्लियर बच्चे? क्लियर है यहां तक? चले आगे, चलिए four x square plus five x, four x square plus x common ले लें, क्या होगा फोर एक्स प्लस फाइव, तो क्या आएगा एक बार x की वैल्यू जीरो और इसको जीरो करेंगे तो x की value minus five by four, x की value minus five by four, x की value minus five by four. चले आगे, हम्म, three x square is equal to twenty four three, x square two four three by three, x square eighty one, x is equal to, पता है आपको कि जब यहां से बाहर निकलेगा तो दो वैल्यू प्लस नाइन और माइनस नाइन, तो x की वैल्यू क्या है मेरे भाई नाइन, और दूसरी बार जो x की वैल्यू होगी माइनस नाइन। क्लियर है मेरे भाई? क्लियर? चलिए two x square plus x minus six minus twelve, factorise करा, फोर और थ्री, कोफिशिएंट प्लस है तो प्लस वाले का मैग्नीट्यूड ज्यादा, माइनस वाले का कम, प्लस वाले का ज्यादा माइनस वाले का कम। क्यों? क्योंकि इसका कोफिशिएंट प्लस के साथ है, प्लस वन, इसीलिए क्या होगा two x square plus four x minus three x minus six is equal to zero. Two x common लिया, क्या आएगा यहां से एक्स प्लस टू, यहां से माइनस थ्री कॉमन लिया, x plus two, तो x plus two, two x minus three is equals to zero, x कितना माइनस टू, और यहाँ से x कितना आ जाएगा थ्री बाई टू, कितना आ जाएगा थ्री बाई टू। चले आगे फाइव, चलो सिंपल सा बच्चे, x square plus three x और रुक जाओ five x plus one, five x plus x plus five, x common लिया क्या होगा एक्स प्लस फाइव, यहां से प्लस वन कॉमन ले लिया तो एक्स प्लस फाइव, क्या आएगा अपने पास बताइए जरा, x plus one x plus five is equal to zero, x की वैल्यू माइनस वन और एक्स की वैल्यू माइनस फाइव, माइनस फाइव। चले आगे, चलिए बहुत अच्छे, शानदार, जबरदस्त, जिंदाबाद। अट्ठारह, nine x square six three जा six x square plus, sorry x square नहीं एक्स ना, six x plus three x minus two, three x common ले लिया, क्या होगा three x minus two plus one, three x minus two is equals to zero. क्या होगा अपने पास थ्री एक्स माइनस टू और three x plus one is equals to zero. X की वैल्यू यहां से मेरे बच्चे टू बाई थ्री, एक्स की वैल्यू क्या आ गई टू बाई थ्री, और यहां से एक्स की वैल्यू माइनस वन बाई थ्री। चले चलिए थर्टी फाइव तो सेवन फाइव जा x square plus seven x plus five x plus thirty five. आगे की रामायण तो आप कर ही लोगे, आगे का काम इवैल्यूएशन का आप कर लोगे। चलिए सबको इधर लेकर आ जाओ, x square minus eighteen x plus seventy seven is equals to zero, x square minus eleven x minus seven x plus seventy. अब बताओ बच्चे क्या ये अब नहीं होगा? बोलिए जरा, क्या अब ये नहीं होगा? बिल्कुल हो जाएगा।
Eighteen nine two six x square plus nine x plus two x plus three is equals to क्या मेरे भाई? ज़ीरो। यहाँ से क्या कॉमन ले? थ्री एक्स कॉमन लिया, क्या होगा? टू एक्स प्लस थ्री, यहाँ से plus one, two x plus three is equals to zero. क्या आएगा अपने पास? Three x plus one, two x plus three, x is equals to minus one by three और x is equals to minus three by two. Clear है? क्लियर है मेरे बच्चों? चले आगे, चलिए। Six x square nine x minus eight x, clear है? अब हो जाएगा थ्री। बच्चे ये क्वेश्चन कर लो यार, अब ये क्वेश्चन तुम फैक्टराइज करवाओगे मुझसे, पिटोगे पिटोगे। चलिए four x square minus nine x, four hundred minus के साथ फैक्टराइज करो। चलिए इसको बच्चे खुद करके जो भी आंसर आए कमेंट करना जरूर, ऐसा नहीं कमेंट मत करना, कमेंट करना सभी को। अरे यार क्या क्या क्वेश्चन करवा रहे हो यार। Fifteen x square minus x minus twenty eight, minus twenty eight three. चलो समझो जरा इस क्वेश्चन को करते हैं हम लोग। फिफ्टीन और ट्वेंटी एट है, ध्यान देना, फिफ्टीन और ट्वेंटी एट, माइनस अभी नहीं लिया, माइनस बाद में ले लेंगे। इसको इस तरह से फैक्टराइज करना है कि इसका सम या डिफरेंस, सम या डिफरेंस क्या है, माइनस एक्स है। चलिए आगे चलते हैं।
Three five four seven, बारह। चलो आराम से बच्चे, पेशेंस रखो, अभी अपने आप पता चल जाएगा। चार बीस लग गया, पेयर बन गया, इसका इसके साथ, इसका इसके साथ, ट्वेंटी वन फोर ट्वेंटी, इतना ही। सत्या इक्कीस जब तक बीस, हाँ ट्वेंटी वन ट्वेंटी। चलो fifteen x square minus twenty one x plus minus और प्लस, तो माइनस आ गया। यहाँ पे क्या कॉमन आ जाएगा, थ्री एक्स कॉमन, क्या seven, sorry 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 sorry, अब फाइव एक्स माइनस सेवन। यहां से देखो बच्चे, फोर कॉमन ले लें, फोर कॉमन ले लिया, five x minus seven is equal to zero. चलो क्या होगा, थ्री एक्स प्लस फोर, फिर five x minus seven is equal to zero. इसको चले लेकर x is equal to minus four by three, और यहां से x is equal to seven by five, x is equal to क्या, सेवन बाई फाइव। अब बताओ कितना इजीली फैक्टराइज हो गया, कितना इजीली फैक्टराइज हो गया। और बच्चे आपको ऐसे ही फैक्टराइज करना है, समझ रहे हो ना, आपको ऐसे ही फैक्टराइज क्यों करना है, क्योंकि बहुत आसान है। Clear? Three x square plus eleven x, ये उधर जाएगा तो माइनस फोर, और थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व होता है, और ट्वेल्व साइन बात की बात है, साइन तो मैनेज हो जाएगा। ट्वेल्व को इस तरह से तोड़ना है कि इलेवन आ जाए सम, ट्वेल्व हो गया, three x square plus twelve x minus x minus four zero. यहाँ से थ्री एक्स कॉमन लिया, x plus twelve mine twelve कैसे आएगा भाई, एक्स प्लस फोर ना, minus one x plus four, क्या आएगा अपने पास, x plus four, three x minus one is equal to zero, x is equal to minus four, और यहाँ से x is equal to plus one by three, plus one by three. तो तो बच्चे आज के लिए इतना काफ़ी है इस सेशन में। अगर आप इस पूरे सेशन का नोट चाहते हैं पीडीएफ फॉर्मेट, तो आपको पता है क्या करना है। उसके लिए कुछ नहीं करना, बस आपको अपना एप्लीकेशन इंस्टॉल करना है और आपके अपने एप्लीकेशन का नाम क्या है, Scoreplus. वहाँ पे बच्चे हर एक सेशन का पीडीएफ नोट्स आपको ईजिली मिल जाएगा। तो बच्चे आज के लिए इतना काफ़ी है, मिलते हैं अगले सेशन में इसी के पार्ट टू के साथ। तब तक बच्चे पढ़ते रहिए, Scoreplus के साथ बने रहिए। ऑल द बेस्ट बच्चे।